प्यारे बच्चों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। प्रिय बच्चों, हिंदी व्याकरण का सफ़र हमारा पहुँच चुका है अब छब्बीसवें अध्याय पर। इससे पहले मैं 25 वीडियोज इसके दे चुकी हूँ आप लोगों को। जो भी विद्यार्थी, जो भी स्टूडेंट मेरे इस वीडियो को पहली बार देख रहा है, अगर उसको व्याकरण ज़ीरो से लेकर के अगर पढ़ना है, समझना है तो वह व्याकरण के भाग एक से, अध्याय एक से देखे, पार्ट वन से देखे, तो आपके समझ में सब चीज़ आ जाएगा। वहाँ पर मैंने हिंदी स्वर, व्यंजन और सबसे लेकर के बिल्कुल बहुत ही गहराई से आप लोगों को पढ़ाया। चलिए ले चलती हूँ आज। अब ये सीरीज चल रही है हिंदी व्याकरण की, इसके अंतर्गत आ, आ गए हैं हम लिंग, वचन और कारक पर। लिंग में पढ़ा चुकी हूँ कल, बहुत अच्छा आप लोगों ने रिस्पॉन्स दिया है, बहुत अच्छे तरीके से आप सीख रहे हैं, मुझे भी एप्रिसिएशन मिल रहा है आप लोगों से। ठीक, अब आज मैं वचन सिर्फ मैं 10 मिनट का वीडियो, 10-12 मिनट का वीडियो आपको दूंगी और पूरा वचन पढ़ा दूंगी, आपको कहीं पर देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। 99% मैं कवर कर लूँगी, 1% मैं इसलिए छोड़ रही हूँ क्योंकि वचन बहुत सारा, जैसे कि इसमें संस्कृत रूप भी आता है और अन्य जो रूप आते हैं इसमें, वो हमारे लिए अभी उपयोगी नहीं है, उसको मैं उस संस्कृत के विद्यार्थियों के लिए वो उपयोगी है। जब संस्कृत की कोई ऐसा वीडियो लाऊंगी तो आपको बता दूंगी। ठीक है, हिंदी में जितना वचन कवर होता है वो मैंने 100% किया है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले वचन क्या है? शब्दों का संख्याबोधक विकारी रूप है। ये अविकारी विकारी मैं आपको बहुत अच्छे से पढ़ा चुकी हूँ पूरा शब्द भेद के अंतर्गत, फिर भी मैं बता देती हूँ। विकारी मतलब जो लिंग वचन कारक के अनुसार बदलते हैं, संख्या बोधक मतलब इनकी संख्या बदलती रही रहती है। वचन तो वैसे भी विकारी है क्योंकि यह एक वचन और बहुवचन में आते हैं। ठीक है, और हिंदी व्याकरण में, हमारे हिंदी व्याकरण में, संस्कृत व्याकरण में तीन रूप वचन के बताए गए हैं, एक वचन, द्विवचन तथा बहुवचन। लेकिन हमारा जो हिंदी व्याकरण है वो इंग्लिश ग्रामर के जैसे ही सिर्फ एक वचन और बहुवचन में चलता है। ठीक है, जैसे वहाँ पर सिंगुलर नंबर और प्लूरल नंबर होते हैं, वैसे ही यहाँ पर हमारा एक वचन और द्विवचन में चलता है। अब एक वचन क्या है? जब हम एक पदार्थ का अध्ययन करते हैं, एक पदार्थ के बारे में बोलते हैं, एक चीज़ के बारे में बोलते हैं, वो एक वचन। बहुवचन एक से ज़्यादा, जैसे पुस्तक है, एक सिर्फ हमने पुस्तक, मेरी पुस्तक दो, हम मैंने कहा आपसे मेरी पुस्तक दो, इसका मतलब है कि आपके पास मेरी एक पुस्तक है, आप उसको लौटाएं। जब मैंने ये कहूँगी कि आप मेरी पुस्तकें लौटा दें, आप मेरी पुस्तकें लौटा दें, तो उसका मतलब है कि आपके पास मेरी एक से ज़्यादा पुस्तकें हैं, ठीक है। और सबसे पहले ये जो वचन होता है, इसका उच्चारण समझ लीजिएगा, ये वचन होता है, बचन नहीं होता है। कई बच्चे इसको बचन बोलते हैं, ठीक है, वचन उच्चारित करते हैं, इसका उच्चारण वचन करते हैं, वचन गलत है, वचन बोलिएगा इसको। और एक वचन और ये बहुवचन बोलते हैं कई, लेकिन ये बहुवचन होता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब देखिएगा, मैंने कहा ना एक के लिए एक वचन और एक से ज़्यादा के लिए बहुवचन, लेकिन जब हम किसी का आदर करते हैं तो वहाँ पर एक वस्तु भी होती है या एक चीज़ भी होती है, तो वहाँ पर बहुवचन का उपयोग करते हैं। जैसे स्वामी विवेकानंद बाल ब्रह्मचारी थे, स्वामी विवेकानंद एक ही ये है व्यक्ति हैं, एक ही व्यक्ति हैं, सम्मानित एक ही व्यक्ति हैं जिनका नाम विवेकानंद है और वो एक हैं, लेकिन हम उनके लिए क्या यूज करते हैं, हैं या फिर थे। थे और हैं किसके लिए आता है, बहुवचन के लिए आता है, ठीक है। अब ऐसे भी कोई कई शब्द ऐसे भी होते हैं जो बहुवचन उनका होता ही नहीं है, जैसे आदमी, डाकू, पति, ऋषि। अब मैं अभी कह रही हूँ कि आपसे बहुवचन इनका नहीं होता है, लेकिन ये आम किसमें इसका बहुवचन होता है किसमें नहीं होता है, ये मैं आपको विस्तार से नीचे समझा दूंगी, ठीक है। अब आप कहेंगे मुझसे कि मैम आदमी कितने, जैसे मैंने कहा कितने आदमी थे, ठीक है, कितने। अब जब मैं आ, कहती हूँ आपने आदमियों को बुलाया, तो आप कहेंगे कि यहाँ पर आपने आदमी का बहुवचन नहीं होता है कहा, लेकिन आपने आदमियों को बुलाया, ठीक। अब मैं इसको समझा ही देती हूँ। जैसे मैंने कहा कितने आदमी आए, कितने, इसमें तो आदमी, आदमी बहुवचन है। अब मैंने कहा कि आदमियों को बुलाया, आदमियों जिसको हम पर्सन्स बोलते हैं, आदमियों को बुलाया, क्यों यहाँ पर आदमी का आदमियों हो गया, ठीक है। ये होता है विभक्ति में, आदमियों को यहाँ पर विभक्ति लगी। जहाँ पर विभक्ति नहीं होगी वहाँ पर इनके बहुवचन नहीं होंगे, ठीक है। लेकिन जहाँ पर विभक्ति आएगी, का की के रा री रे, जहाँ पर आएगी वहाँ पर इनके बहुवचन बदल जाते हैं, ठीक है बच्चों, आई बात समझ में। अभी मैं और नीचे आपको क्लियर कर दूंगी। अब कुछ ऐसी कंडीशंस होते हैं जिसमें हमें एक वचन का बहुवचन बनाने में बहुत आसानी होती है। नंबर एक, आप जो है याद कर लीजिए, माइंड में बैठा लीजिए, पुल्लिंग शब्दों में यानी मेल शब्दों में, पुल्लिंग शब्दों के अंत में जब आ होता है तो वो ए में बदल जाता है। बहुवचन एक वचन में आ होगा तो बहुवचन में ए में बदल जाएगा। जैसे लड़का, आ आया तो लड़के ए हो गया, ठीक है। आ का क्या हो गया यहाँ पर, लड़का, आ, लड़के, ए हो रहा है, ठीक ऐसे ही। और ध्यान रखिएगा, पुल्लिंग शब्दों के अंत में, सिर्फ पुल्लिंग में, सब में नहीं, सिर्फ पुल्लिंग शब्दों के अंत में जब आ आए तो ये ए में बदल जाता है बहुवचन बनाने में। आगे बढ़ते हैं, जब पुल्लिंग, उसी पुल्लिंग शब्दों के दोनों वचनों में, जैसे पुल्लिंग शब्द में अ, ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, ये पुल्लिंग शब्द के अंत में यह होता है। पुल्लिंग याद रखिएगा कि पुल्लिंग, पुल्लिंग शब्द के अंत में जब यह होता है, जैसे घर अ आया, घर अ आया, तो घर का घर ही रहता है। जब हम बहुवचन बनाएंगे तो घर ही रहेगा। हाथी, जब कोई विभक्ति नहीं होगी, जब हम सिर्फ नॉर्मल वे में जनरली और साधारणतः हम उपयोग करेंगे तो हाथी का हाथी ही रहेगा। जैसे हाथी आ गया, हम बोलते हैं हाथी आ गया और एक हाथी आया, अब हाथी आ गए, हाथियों आ गए तो नहीं कहा मैंने, हाथी आ गए। जहाँ हाथी एक वचन में हाथी है तो बहुवचन में भी हाथी है। अब तीसरी कंडीशन आती है कि हाथियों, हाथियों ने फसल रौंद डाली। अब क्या आ गया, ने आ गया तो विभक्ति आ गई बीच में, इसलिए हाथी का हाथी हो गया। और साधारणतः हाथी आया, हाथी आए, एक वचन भी होता है, बहुवचन भी होता है और बहुवचन में बदल भी जाता है। आप इस, इस स्थिति को समझो, ठीक है। अब नेक्स्ट कंडीशन आती है हमारे पास, और स्त्रीलिंग का अंतिम अ ए में बदल जाता है, ठीक है। जैसे कंडीशन होनी चाहिए कि शब्द स्त्रीलिंग होना चाहिए। जैसे यहाँ पर पुल्लिंग पढ़ाया मैंने, यहाँ पर स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग में जैसे हमने बहन कहा, बहन अ आ रहा है, बहने हो गया, ए में बदल गया है। जैसे रात अ आया, रातें ए में बदल गया, ठीक। और कंडीशन क्या है, स्त्रीलिंग का अंतिम अ ए में बदल जाता है। अब अगली कंडीशन में मैं आपको लिए चलती हूँ, जब स्त्रीलिंग में आ आ जाए, लास्ट में स्त्रीलिंग के अंत में जो है स्त्रीलिंग वाला शब्द हो, आ हो आ जाए तो वो ए में बदल जाता है। जैसे माता आया, माताएं बदल गया, बहुवचन में बदल गया। महिला आया, महिलाएं किस में बदला, ए में बदला। और कंडीशन क्या होती है कि स्त्रीलिंग का आ होना चाहिए, ठीक। अब स्त्रीलिंग की छोटी ई बड़ी ई, ठीक है, ईया में बदल जाता है। जैसे अब बड़ी ई नारी, स्त्रीलिंग है ना नारी, क्या आ रहा है, बड़ी ई आ रहा है, ई नारी।
अब इया, नारियाँ, इया में बदल गया है। जैसे अब छोटी, अब एक मैंने बड़ी का उदाहरण लिया, एक छोटी ई का उदाहरण लिया। जैसे रीति, छोटी ई आई, रीतियाँ, इया में बदल गया। और लेकिन इसकी दशा क्या होनी चाहिए? स्त्रीलिंग की छोटी ई बड़ी ई इया में बदल जाता है। ये सब कंडीशंस आप अपने माइंड में एक बार प्रैक्टिस करेंगे, आप परफेक्ट हो जाएंगे। और कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो सदैव एक वचन में उपयोग होता है, इसके जो है बहुवचन बनते ही नहीं है। वो शब्द हैं भीड़। लगता हमको ऐसा है कि भीड़ में बहुत ज़्यादा आदमी होते हैं तो ये बहुवचन होगा, लेकिन ये मतलब ये व्याकरण की दृष्टि से बहुवचन नहीं होता है। भीड़ जो है एक वचन होता है। ऐसे ही जनता, बहुत सारे लोगों को मिल करके, बहुत सारे स्त्री पुरुष बच्चों को मिल करके जनता में बनती है, लेकिन जनता एक वचन में उपयोग होती है। ऐसे ही प्रजा, प्रजा भी एक वचन में उपयोग होती है सदैव, याद रखिएगा। और सदा बहुवचन में उपयोग होते हैं, जैसे आंसू हो गया, दर्शन हो गया, प्राण हो गया, लोग हो गया। जब हम बोले हैं, बोलते हैं कि हम कहते हैं कितने लोग सभा में आए थे, कितने लोग, यानी लोग हमारा किस में हो गया, बहुवचन में उपयोग हो गया, ठीक है। अब कई ऐसे शब्द होते हैं जिस, जिनमें हम अगर गण लगाएं, जन लगाएं, मंडल लगाएं, ठीक है, ये जन जन दो बार लिख दिया, वृंद, वृंद लगाएं, वर्ग लगाएं। जैसे छात्र, हम क्या कहते हैं, छात्रगण। जब बहुत सारे समूह में छात्र उपस्थित होते हैं तो छात्रगण कहा जाता है। वृद्ध, वृद्ध का अगर बहुवचन बनाए तो वृद्धजन, मित्र का मित्र मंडल, युवा का युवा वर्ग। हम कहते हैं ना आज के युवा वर्ग ये सो, आज का युवा वर्ग ये सोचता है, आप आज के युवाओं ये ये नहीं सोचता है। आप आ, अगर हम कहें कि आज के युवाओं, ठीक है, वो जो है गलत है, लेकिन हम कहते हैं आज का युवा वर्ग ये सोचता है। मुनि, मुनि वृंद। अब मैं आपको बहुत गहरी चीज़ बता रही हूँ, किसी भी वीडियो में आपको नहीं मिलेगा। देखिए बहुवचन और विभक्ति का क्या संबंध है। एक शब्द ऐसा जो एक वचन में भी उपयोग होता है वो ही शब्द बहुवचन में भी उपयोग होता है, और बहुवचन उसके दो होते हैं, ठीक है। एक तो वो खुद एक वचन का शब्द होगा, दूसरा जिसमें वह बदलेगा। अब देखो हाथी की स्थिति समझ लीजिए। हमने कहा कितने हाथी थे, हमने जैसे कहा, हमने कहा कि हाथी आया था, मतलब एक हाथी आया था, ठीक है। अब हमने कहा कि कितने हाथी होंगे, मतलब एक से ज़्यादा हाथी हैं, तभी तो हमने पूछा कि कितने हाथी होंगे। हाथी का हाथी रहा बहुवचन में, लेकिन एक कंडीशन ऐसी आती है जहाँ पर हाथी का हाथियों बन जाता है। अब हमने कहा कि हाथियों की तो बात ही छोड़ो, ठीक है। अब हम अगर यहाँ पर कहेंगे कि हाथी की तो बात छोड़ो, ऐसा कहेंगे, मतलब एक हाथी की बात छोड़ो, नहीं, हमने यहाँ पर हाथी का बहुवचन बनाना है। हमने कहा कि हाथियों की बात छोड़ो। अब देखो हाथी और हाथियों चेंज कहाँ से हो गया, ये विभक्ति लगने पर, ठीक है। जब ये विभक्ति लगती है तो ये जो एक वचन, एक वचन था फिर बहुवचन बना, इस बहुवचन में भी बदलाव आ जाता है। ऐसे ही हमने कहा कितने लड़कों ने चोरों को पकड़ा। अब कितने लड़कों ने चोरों को पकड़ा, मतलब लड़के भी बहुवचन है, चोरों, चोर भी बहुवचन है, ठीक है। अब हमने कहा चोर की तो, चोर तो भाग गई, ठीक है, चोर तो भाग गए, यानी यहाँ पर जो चोर का चोरों हमने बहुवचन बनाया, ये बहुवचन हमारा यहाँ चोर में बदल गया, ठीक है। ये चोर तो भाग गए, मतलब एक से ज़्यादा थे चोर, भाग गए, ठीक। हमने कहा अब हम दूसरी कंडीशन में आपके सामने रखती हूँ, मैं कहती हूँ चोर पकड़ा, पूछते हैं किसी के घर में चोर आया, मतलब चोर पकड़ा, यानी एक चोर था। हमने कहा कि चोर भाग गए, नहीं, नहीं कहा हमने, नहीं, चोर तो भाग गए, चोर तो भाग गए, भाग गए। अब यहाँ पर कंडीशन क्या है कि ये जो चोर यहाँ पर एक वचन में था, ये ही चोर यहाँ पर बहुवचन में हो गया और ये ही चोर यहाँ पर चोरों में बहुवचन में हो गया। हमको क्या करना है, जब विभक्ति लगती है तब इन बहुवचनों में बदलाव आता है, नहीं तो कई ऐसे शब्द होते हैं जो एक वचन में भी एक समान होते हैं, बहुवचन में भी एक समान होते हैं। जब विभक्ति लगती है तो उनका बहुवचन बदल जाता है। प्यारे बच्चों, इस टॉपिक से लेकर के आपके पास कोई भी प्रश्न हो, किसी भी परीक्षा में आया हुआ हो, कमेंट सेक्शन खुला है, आप जो है बेफिक्र होकर के पूछ सकते हैं। और आपको वीडियो कैसा लगा ये भी आप कमेंट कीजिएगा, वीडियो को ज़रा शेयर कर दीजिएगा क्योंकि सारे बच्चों को, विद्यार्थियों को ये सुविधा मिल सके। और स्वस्थ रहिएगा, खूब मेहनत कीजिएगा, आगे बढ़िएगा। जय हिंद, जय भारत।